Hello students, today we'll be doing the chapter Arithmetic Progression, short form AP from class 10th Mathematics। और AP जो है हमारे मैथ्स टेंथ का CBSE बोर्ड का NCERT बुक का चैप्टर फाइव है। और अगर आपको बाकी चैप्टर्स क्लास टेंथ के अगर चाहिए तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आप स्पेशलाइज वीडियो चाहते हैं टर्म वन पे तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो टर्म आता है जिसे हम बोलते हैं सीक्वेंस, जो हम यहाँ पे देख भी पा रहे हैं हमारी स्लाइड में। सीक्वेंस होता क्या है? अगर हम सीक्वेंस को देखें तो एक ऐसी लिस्ट होती है नंबर्स की जहाँ पर एक स्पेसिफिक रिलेशन होता है जो लगातार नंबर होते हैं। कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार जो टर्म्स होते हैं उनके बीच में एक रिलेशन होता है। इस जनरली उसे हम सीक्वेंस बोलते हैं। जैसे स्कूल में हमें बोला जाता है कि आप अगर प्रैक्टिकल फाइल बना रहे हैं तो एक सीक्वेंस में चीज़ें रखिएगा, पहले एम आना चाहिए, ऑब्जेक्टिव, और उसके बाद जो भी आपने एक्टिविटी की है, फिर ऑब्जर्वेशन, स्टेप्स सब कुछ आते हैं। तो सीक्वेंस उसको बोला जाता है। जैसे हम यहाँ पे एग्जाम्पल भी देख रहे हैं कि वन, थ्री, फाइव और सेवन, अब इनमें सीक्वेंस है, मतलब नेक्स्ट टर्म जो है, जो नेक्स्ट टर्म है to a term obtain by adding two with it. यहाँ पे अगर हम कॉमन चीज़ क्या देख रहे हैं कि हर टर्म में दो नंबर्स का डिफरेंस है, और अगर दो टू ऐड करते जाएंगे अगर हर नंबर में तो हमें नेक्स्ट नंबर मिल जाएगा। तो एक डिफरेंस भी है दोनों में, मतलब एक कॉमनैलिटी भी निकल के आई है। नेक्स्ट अगर आप इसमें देखेंगे तो यहाँ पे टू, सिक्स, एटीन, फिफ्टी फोर। अब यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि अगर हम हर नेक्स्ट नंबर लेने के लिए पिछले वाले से थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। तो ये एक पैटर्न है, ये एक सीक्वेंस है जो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। इसी को सीक्वेंस बोला जाता है। आगे चलते हैं, Arithmetic Progression है क्या, कहाँ से आया है, एग्जैक्टली होता क्या है, इसका मतलब क्या है। अगर बहुत सारे टर्म्स किसी एक सीक्वेंस के अगर ऐड हो जाते हैं और एक फिक्स नंबर बना लेते हैं प्रीवियस टर्म के साथ, और जो उनके बीच का डिफरेंस है, या दो सक्सेसिव टर्म, मतलब एक के बाद एक जो लगातार टर्म होते हैं उनके बीच का जो डिफरेंस होता है वो एक फिक्स नंबर है, उसको AP बोला जाता है। जैसे अभी हमने देखा वन, थ्री, फाइव, सेवन। अब इनमें कॉमन डिफरेंस है, हम देख रहे हैं टू का एक कॉमन डिफरेंस है। तो अगर डिफरेंस कॉमन होता है तो इस सीक्वेंस को AP बोला जाता है।
एग्जाम्पल जैसे हमें नीचे भी दिया है टू फोर सिक्स एट, सब में जो है टू नंबर का डिफरेंस है। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमें दिया है five ten fifteen twenty and twenty five. यहाँ पर अब यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है फर्स्ट वाले में इवन नंबर्स है जो गिवन है। सेकंड वाले में हमें क्या दिख रहा है कि फाइव ऐड हो रहा है, तो वो जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम होना चाहिए सब में, तभी हम एक सीक्वेंस को Arithmetic Progression यानी कि AP बोलते हैं। और अगर हम इसमें देखें हर एक टर्म जो बन रही है फाइव ऐड करने पे टू द प्रीसीडिंग, मतलब पिछली वाली टर्म में फर्स्ट टर्म को छोड़ के उसको हम AP यानी Arithmetic Progression बोलते हैं। तो ये कॉमन सिंपल सी चीज़ है, अगर हमें आपको क्लियर होती है तो बहुत अच्छी बात है, और कोई भी एग्जाम्पल आप ले सकते हैं इसके लिए। आगे अगर चलें तो कुछ एग्जाम्पल हैं AP के जो पिक्टोरियल व्यू में हम स्लाइड में देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो स्माइली है रेड कलर की, ये डी को रिप्रेजेंट कर रही है, जिसको हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। अभी हमने पढ़ा भी था, कॉमन मतलब वो हर जगह सेम होता है, क्योंकि डिफरेंस सब में होता है, लेकिन जहाँ डिफरेंस कॉमन होता है उसको AP बोला जाता है। अब यहाँ पे बोला गया है जहाँ डी की वैल्यू वन है, मतलब कॉमन डिफरेंस वन है। अब यहाँ पे फर्स्ट टर्म में हम देख रहे हैं एक स्माइली है जिसे ए बोला गया है। ए मतलब फर्स्ट टर्म, किसी भी AP की फर्स्ट टर्म को ए बोला जाता है, पहली टर्म। सेकेंड टर्म में क्या हुआ, एक डी ऐड हो जाएगा, तो हम इसको बोलते हैं सेकेंड टर्म, इसको बोलते हैं सेकेंड टर्म।